दोस्तों, आज हमारे पास ये एक्साइड कंपनी का 850 वीए का प्योर sine wave inverter है डिस्प्ले के साथ। दोस्तों, बहुत ही माइनर सी इसमें प्रॉब्लम है, लेकिन अगर एक्सपीरियंस है तो उस प्रॉब्लम को हम आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो यही प्रॉब्लम हमारी मेजर प्रॉब्लम हो जाती है और काफी हमारा जो टाइम है वो इसमें वेस्ट हो जाता है, टाइम कंज्यूमेबल ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो काफी दिनों से दोस्तों मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूं क्योंकि हमारे पास यहाँ पे वर्कलोड ज्यादा है और हम सारा दिन बिजी रहते हैं, मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ। लेकिन आज थोड़ा सा समय मुझे मिला है तो ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ। दोस्तों, प्रॉब्लम क्या थी कस्टमर की दोस्तों, ये चार्जिंग भी करता है, बैकअप मोड पे भी ये सही काम करता है कि बीच बीच में ये बीप साउंड करता है। हमने यहाँ पे इसको चेक किया तो क्या प्रॉब्लम हमें नजर आई और उसका क्या हम उसको डायग्नोस कर सकते हैं, क्या उसका सॉल्यूशन है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सिंगल बैटरी का ये इन्वर्टर है, सिंगल बैटरी हम यहाँ पे इसकी कनेक्ट कर देते हैं दोस्तों। एमसीबी हमारी डायरेक्ट है तो ये अभी फिलहाल क्योंकि एमसीबी खराब थी तो हमने डायरेक्ट उसको कर दिया यहाँ पे। तो दोस्तों अभी मैं इसको ऑन करता हूँ यहाँ पे, आप यहाँ पे नो लोड करंट इसका देखें, ये इसका नो लोड करंट है और ये इसकी आउटपुट है, यानी कि अब ये बैकअप मोड पे यहाँ पे सही काम यहाँ पे दोस्तों कर रहा है, ये बैकअप मोड पे सही काम कर रहा है। अब मैं दोस्तों मेन पे इसको कनेक्ट करता हूं, ये इसका नो लोड करंट है और ये मैंने मेंस यहाँ पे दोस्तों इसकी कनेक्ट की यहाँ पे। अब यहाँ पे मेंस पे आ जाएगा और मेंस पे आने के बाद यहाँ पे सिंबल यहाँ पे चेंज हो गया है और अब ये इसने चार्जिंग यहाँ पे स्टार्ट कर दिया दोस्तों। ये चार्जिंग एम्पियर है इसका, धीरे धीरे राइज हो जाएगा और ये 10 एम्पियर के आसपास यहाँ पे पहुंच जाएगा। ये इसका चार्जिंग एम्पियर है, ये चार्जिंग भी यहाँ पे प्रॉपर कर रहा है दोस्तों। दोस्तों अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ी सी जो इनपुट वोल्टेज है जो कि हमारी अभी 230 से ज्यादा ही है, इसको मैं यहाँ पे कम करने की कोशिश करता हूँ। और आप यहाँ पे ध्यान से सुनेंगे तो आपको यहाँ पे एक आवाज यहाँ पे सुनाई देगी। यहाँ पे अगर आप नजदीक से मैं सुनाने की कोशिश करूं, ये एक बजर साउंड आपको सुनाई देगी बीच बीच में। ये यहाँ पे बजर साउंड ये कर रहा है और स्पार्किंग की सी अजीब सी एक जो नॉइज क्रिएट हो रही है यहाँ पे। और इसकी मैं वोल्टेज वापस बढ़ा देता हूं, ये वोल्टेज मैंने वापस बढ़ा दी दोस्तों, तो प्रॉपर चार्जिंग यहाँ पे ये कर रहा है। अब इस केस में क्या करें दोस्तों, क्योंकि इसको नीचे भी काम करना चाहिए, 200 से नीचे भी इसको चार्जिंग प्रॉपर करनी चाहिए। चार्जिंग यहाँ पे कर रहा है, बीच बीच में ये चार्जिंग को मिस भी करेगा, आप इस चीज को भी ध्यान में रखें, चार्जिंग को मिस भी यहाँ पे करेगा।
तो दोस्तों इस केस में क्या करेंगे, सीधा सा मैं आपको बता देता हूँ लॉजिक की इस केस में आपको क्या चीज, किस चीज को आपको नोट करना है, ध्यान रखना है। ये यहाँ पे दोस्तों दो कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये देखिए यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हैं अड़सठ सौ माइक्रोफराड और 25 वोल्ट के। तो दोस्तों ये कैपेसिटर यहाँ पे वीक हो जाते हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कई बार जो कैपेसिटर हैं वो यहाँ पे फुल्ले होते हैं। अगर कैपेसिटर दोस्तों फूल चुके हैं तो उस केस में तो ये ओवरलोड पे चला जाता है, क्योंकि उसके बाद ये कंट्रोलर के बाद जो ड्राइवर होता है ये खराब हो चुका होता है। लेकिन अभी इसका ड्राइवर वगैरह सभी यहाँ पे सही काम कर रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ ये कैपेसिटर यहाँ पे वीक होंगे या इनमें से कोई एक कैपेसिटर खराब होगा। आप निकाल के भी इनको चेक कर सकते हैं। और वैसे अगर आप एक्सपीरियंस से इसको चेक करना चाहें तो दोस्तों अपनी फिंगर से आप इसके ऊपर लगाएं, जो टॉप इसका होता है, और फिंगर से लगा के अगर आप चेक करेंगे दोस्तों तो जो कैपेसिटर यहाँ पे दोस्तों वीक होगा, खराब होगा, वो यहाँ पे ज्यादा हीट हो जाएगा। जो यहाँ पे वीक होगा या खराब होगा वो ज्यादा हीट हो जाएगा। अभी मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊं कि इनमें से कौन सा कैपेसिटर यहाँ पे खराब है। ये दोस्तों ये वाला कैपेसिटर जो है बहुत ज्यादा हीट है और ये कैपेसिटर यहाँ पे बिल्कुल भी हीट नहीं है, ये नॉर्मल कंडीशन में है और ये यहाँ पे काफी हीट हो गया है। ये वाला साइड, इस साइड वाला ये कैपेसिटर यहाँ पे काफी हीट है। अब इसको एक बार एक्सपीरियंस से हम इस कैपेसिटर को चेंज करके देखते हैं और फिर देखते हैं ये प्रॉब्लम सोल्व होती है या नहीं होती है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर खराब था वो हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है। जो ज्यादा गर्म हो रहा था उसको हमने निकाल दिया है, उसकी जगह दूसरा लगा दिया है। साथ में दोस्तों मैंने क्या किया कि इसकी फिल्ट्रेशन प्रॉपर हो, फिल्ट्रेशन को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे जो है एक एक्स्ट्रा कैपेसिटर और लगा दिया है। पहले दो कैपेसिटर थे, मैंने एक तीसरा कैपेसिटर यहाँ पे और लगा दिया है अड़सठ सौ माइक्रोफराड और 25 वोल्ट का, जिससे कि इसकी फिल्ट्रेशन और अच्छी हो जाए। और जो कैपेसिटर खराब था जिसको हमने चेक किया था उसको मैंने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है। कंपेरेटिवली अगर आप इन पे हाथ लगा के, उंगली लगा के चेक करेंगे तो जो खराब होगा वो कंपेरेटिवली ज्यादा गर्म होता है, उसको हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है। अभी इसको ऑन करके देखेंगे। ये अभी मैंने यहाँ पे इसको जो है सिंगल बैटरी का है तो यहाँ पे बैटरी में कनेक्ट कर देता हूँ। ये आपका यहाँ पे 2.2 नो लोड करंट है दोस्तों, ये आउटपुट वोल्टेज है। ये मैंने बल्ब भी इसका ऑन करके देख लिया है। चार्जिंग में इसमें प्रॉब्लम थी, चार्जिंग को यहाँ पे हम चेक कर लेंगे। मेंस मोड पे ऑन कर दिया है, मेंस मोड पे आ गया है। साइन यहाँ पे चेंज हो गया है क्योंकि करंट की डायरेक्शन चेंज हो गई है। बैटरी अब डिस्चार्ज नहीं, अब ये बैटरी चार्ज हो रही है। धीरे धीरे ये 10 एम्पीयर तक जाएगा। उसके बाद हम वोल्टेज भी कम करके देखेंगे कि जो हमारी प्रॉब्लम थी लो वोल्टेज पे ये जो है बीप साउंड कर रहा था बीच बीच में, वो हम यहाँ पे चेक करेंगे।
ये 150 वोल्ट पे मैं लेके गया हूँ और यहाँ पे आप अगर ऑब्जर्वेशन करेंगे तो यहाँ पे कोई भी बीप साउंड यहाँ पे हमारे को बजर साउंड यहाँ पे नहीं आ रही है, यानी कि हमारी जो प्रॉब्लम थी वो यहाँ पे सोल्व हो गई है दोस्तों। मैं इसको एक बार आपको डिस्चार्ज करके और दिखा देता हूँ ताकि 10 एम्पियर पूरे पे इसका क्या बिहेवियर रहता है वो भी हम यहाँ पे चेक कर सकें। अभी मैं इसको डिस्चार्ज कर रहा हूँ, इसके बाद इसकी मैं मेन ऑन करूंगा दोस्तों ताकि 10 एम्पियर ये पूरा यहाँ पे आ जाए। अभी ये डिस्चार्जिंग करंट है 15 एम्पियर। अभी मेन ऑन मैंने कर दी है, बल्ब लोड को मैं बंद कर देता हूँ। चाहे तो बल्ब लोड ऑन रख सकते हैं, वो बाईपास होता है। अभी दोस्तों ये चार्जिंग करंट आ गया है, 150 वोल्ट मैंने की हुई है, लो वोल्टेज पे ही ये प्रॉब्लम यहाँ पे दिखा रहा था। अभी चार्जिंग एम्पियर पूरा आ जाएगा, उसके बाद मैं पीसीबी के नजदीक भी ले जाके दिखाऊंगा कि ये कोई आवाज यहाँ पे नहीं कर रहा। देखिए ये 9 एम्पियर आ गए हैं और हम पीसीबी के बिल्कुल पास गए हैं और ये बजर साउंड बिल्कुल नहीं कर रहा है, यानी कि हमारी जो प्रॉब्लम थी सोल्व हो गई है। आपके पास ऐसी कोई प्रॉब्लम आए दोस्तों तो उसको आप इस तरीके से रेक्टिफाई कर सकते हैं। कैपेसिटर को आप चेक कर लें, अगर टाइमली इस प्रॉब्लम का पता लग जाता है तो ये सोल्व हो जाती है, वरना इसके बाद क्या होता है कि इसके ड्राइवर कार्ड वगैरह भी, इसका ड्राइवर आईसी भी यहाँ पे खराब हो जाता है। बैटरी पुरानी होने की वजह से, ज्यादा रिपल्स बढ़ने की वजह से ये कैपेसिटर यहाँ पे खराब होते हैं। और यहाँ पे हमने इसको डायग्नोस कर लिया है, रेक्टिफाई करके इसको सोल्व कर लिया है। अगर दोस्तों हमारी वीडियोज आपको पसंद आती है तो आप वीडियोज को लाइक और शेयर कर सकते हैं। हमारा नया चैनल है टोटल हेल्थ एंड लॉजिक, उसको भी आप जाके यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लें, उस चैनल को भी बेल आइकन दबा दें ताकि उस नए चैनल के भी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। वो हमारा हेल्थ से रिलेटेड चैनल है, उसको भी आप जाके सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।